हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः shiv Coaching Classes पर स्वागत है। और आज महत्वपूर्ण अभिक्रिया important Reaction यहाँ पर मैं समझाने वाला हूँ, जो कि एनुअल एग्जाम के लिए काफी महत्वपूर्ण है, class12thchemistry के। शुरू करते हैं। और पहला यहाँ पर देखिए कैसे क्वेश्चन पूछा जाता है, ये चीज आप समझो और उनके आंसर भी करा रहा हूं। यहां पर मैं केवल क्वेश्चन नहीं दे रहा हूं, साथ में आंसर दे रहा हूं, क्योंकि आपको भटकने की आवश्यकता नहीं रहेगी। क्वेश्चन आएगा, फिनाल से निम्नलिखित कैसे प्राप्त करेंगे। ये क्वेश्चन है, ये मॉडल पेपर का क्वेश्चन है, जो आपका mp board का मॉडल पेपर है उसका क्वेश्चन है, और ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ठीक है, तीन है, तीन नंबर का पूछा जाएगा। क्वेश्चन क्या है, फिनाल से निम्नलिखित को कैसे प्राप्त करेंगे। पहला पिक्रिक अम्ल, दूसरा एनिलीन और तीसरा पैराबेंजोक्यूनोन। ठीक, फिनाल से बनाना है। पहला रिएक्शन देखते हैं फिनाल से। पहला आप देखो, फिनाल आपका बेंजीन रिंग है, बेंजीन रिंग के साथ यदि आप OH जोड़ देते हो तो ये फिनाल हो जाता है। पिक्रिक अम्ल बनाना है तो आपको किससे क्रिया कराना है, सांद्र, सांद्र HNO3 से, नाइट्रिक अम्ल से, HNO3 से। ये कैसा होना चाहिए, सांद्र, ब्रैकेट में लिख दो सांद्र HNO3 से। ठीक है, साथ में प्यारे बच्चों जो उत्प्रेरक होता है वो सांद्र H2O होता है, सॉरी H2SO4, H2SO4। इसको जब हम गर्म करते हैं, क्या करते हैं, गर्म करते हैं, तो यहां से हर जगह से हाइड्रोजन निकलता है और यहां से टूट करके NO2 जुड़ जाता है। तो ये आपका बेंजीन रिंग, बेंजीन रिंग के साथ OH जुड़ा तो फिनाल, इसके 2 प्लेस पर, 4 नंबर पे, और ये हो गया 6 नंबर पर NO2 जोड़ दो, तो ये आपका बन गया ट्राइनाइट्रोफिनाल। इसी को कहते हैं पिक्रिक अम्ल। क्या बोलते हैं, पिक्रिक अम्ल। क्वेश्चन इसमें दो प्रकार से पूछा जाता है, फिनाल से 2 4 6 ट्राइनाइट्रोफिनाल बनाओ, या क्वेश्चन आ जाएगा फिनाल से क्या बनाओ प्यारे बच्चों, फिनाल से बनाओ नाइट्रिक अम्ल, सॉरी पिक्रिक अम्ल, फिनाल से पिक्रिक अम्ल। यदि क्वेश्चन आ गया कि पिक्रिक अम्ल कैसे बनाते फिनाल से, समझाओ, तो फिर आपको लिखना पड़ेगा कि फिनाल की क्रिया सांद्र H2SO4 के साथ, सॉरी सांद्र HNO3 के साथ H2SO4 की उपस्थिति में कराने से या गर्म करने से पिक्रिक अम्ल प्राप्त होता है। ये क्या है, पिक्रिक अम्ल। यहां पर आप लिख सकते हो क्या, पिक्रिक अम्ल, ऐसा आप लिख देना, पिक्रिक अम्ल।
और ये क्या है भैया, ये है फिनाल। तो ये हमारा पहला रिएक्शन हो गया, फिनाल से बन गया पिक्रिक अम्ल। अब फिनाल से जब आपको एनिलीन बनाना है तो कई अभिक्रियाएं हैं। फिनाल से एनिलीन डायरेक्ट आप अमोनिया के साथ करा दो। दूसरा है फिनाल है, फिनाल में हमने कहा ना बेंजीन रिंग, और बेंजीन रिंग में प्यारे बच्चों OH जोड़ दो तो ये आपका फिनाल हो जाता है। इसकी क्रिया आप अमोनिया से करा दो, NH3 से करा दो। किसके उपस्थिति में? यदि आप जिंक क्लोराइड ले लेते हो तो हमेशा जो जिंक क्लोराइड होता है वो निर्जल, ऐसा लिखोगे, निर्जल जिंक क्लोराइड की उपस्थिति में। लगभग यदि 500 डिग्री सेल्सियस तक आप गर्म करते हो तब यहां से प्यारे बच्चों OH हटता है और एक H यहां से पकड़ता है, H2O बना लेता है। देखिए ये आपका बेंजीन रिंग है, बेंजीन रिंग है, इसके साथ यदि NH2 जुड़ जाए तो ये बन जाता है एनिलीन। ठीक, अब एक H यहां से निकला और OH ये आपस में क्रिया करेंगे प्यारे बच्चों तो आपका H2O बन जाएगा। क्या बन जाएगा? H2O बन जाएगा। यही है एनिलीन। ये क्या है? एनिलीन। अच्छा, एक दूसरा रिएक्शन भी बता रहा हूं, सेम रिएक्शन है पर थोड़ा सा अभिकारक चेंज हो जाता है यहां पे, सॉरी जो उत्प्रेरक है चेंज हो जाता है। बुकरर अपक्रिया आपने पढ़ा है, क्या पढ़ा है? बुकरर अपक्रिया। बुकरर अपक्रिया में करते क्या है? बुकरर अपक्रिया में जो आपने यहां पर जिंक क्लोराइड ले लिया, जिंक क्लोराइड, इसके जगह हम अमोनियम बाइसल्फाइट ले लेते हैं। अमोनियम बाइसल्फाइट, अमोनियम बाइसल्फाइट का सूत्र क्या होता है मैं अभी आपको बता रहा हूं। दो में से कोई रिएक्शन लिख लेना, है ना, एलर्जी नहीं होगी आपको। यहां पर मैं सिर्फ समझा रहा हूं। ये आपका फिनाल है, क्रिया किससे कराना भैया? अमोनिया से ही कराना है, क्रिया अमोनिया से ही कराना है। बस उत्प्रेरक आपका हो गया N H four, N H four का whole twice S O three, ammonium bisulphite, ठीक है। और ये जो होता है तीन सौ तिरासी केल्विन पर संपन्न होता है। ये बुकरर अभिक्रिया है, तब हमारा बनेगा सी सिक्स एच फाइव, चाहे आप सीधा बेंजीन रिंग बना दो, C six H five N H two और प्लस आपका एच टू ओ बाहर हो जाएगा। अरे भाई ये कहाँ से बना दिया सर, आप बेंजीन रिंग ही बनाओ, कोई दिक्कत नहीं। ये बेंजीन रिंग है, है ना, इसके साथ आपका एन एच टू जुड़ जाएगा, इसके साथ ये आपका बन गया एनिलीन। ऐसे है। तीसरा है हमारा पैराबेंजोक्यूनोन। क्या बनाना है? पैराबेंजोक्यूनोन। तो देखिए तीसरा पैराबेंजोक्यूनोन बनाना है, तो फिर से आप क्रिया कराओगे, थोड़ा सा समझने की जरूरत है। यहां पर तीसरा लिखो आप, तीसरा आपका भैया फिनाल क्या है? ये बेंजीन रिंग, बेंजीन रिंग के साथ OH जोड़ दो तो बन जाता है फिनाल, ठीक है, फिनाल। इसको जब हम क्रोमिल क्लोराइड C R O two C L two की उपस्थिति में साथ में एच टू एस ओ फोर के साथ क्रिया कराते हैं तो हमें मिल जाता है क्या?
पैराबेंजोक्यूनोन, ये आपका यहाँ पे ऐसा और डबल बॉन्ड ऑक्सीजन, एक सिंगल बॉन्ड ऑक्सीजन, ये आपका है पैरा बेंजो, पैराबेंजो क्यूनोन, क्यूनोन, ठीक है, पैराबेंजो क्यूनोन। देखो भाई एनुअल एग्जाम को टारगेट में रखते हुए मैं मेहनत कर रहा हूं, आप लोग वीडियो को शेयर किया करें और लाइक करना ना भूलें, क्योंकि यदि आप वीडियो को शेयर करेंगे तभी तो हम आपके लिए प्रॉपर रूप से अच्छे कंटेंट आपको प्रोवाइड कर सकते हैं। आपका रिस्पॉन्स अच्छा रहता है बच्चों, तो हम आपके लिए कोशिश यही करते हैं कि बेहतर से बेहतर और कंटेंट आपको दे सकें। दूसरा क्वेश्चन समझिए, निम्नलिखित यौगिक के रासायनिक सूत्र लिखिए। चार क्वेश्चन है, इसमें एक एक अंक के क्वेश्चन है। Two chlorobutane, two bromo three methyl pentane, one four di bromo but two ene, one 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 trichloromethane. इसमें आपको केवल और केवल रासायनिक सूत्र बनाना है, रासायनिक सूत्र लिखना है। बिल्कुल सिंपल है, आपको मैं कोशिश करता हूं समझाने की, थोड़ा समझिएगा। पहला नंबर, सबसे पहले क्या बोला है, टू क्लोरो मतलब दो नंबर पे क्लोरीन जुड़ा है, ब्यूटेन, ब्यूटेन मतलब चार कार्बन, मेथ में एक कार्बन, एथ में दो कार्बन, प्रोप में तीन कार्बन, ब्यूट में चार कार्बन। तो आप सबसे पहले प्यारे बच्चों चार कार्बन की श्रृंखला बना लो, ये चार कार्बन, ठीक है, चार कार्बन बिना सोचे समझे। फिर इधर से आप दो नंबर पे क्लोरीन जोड़ दो, चाहे ऊपर जोड़ दो चाहे नीचे, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। ब्यूटेन है मतलब एल्केन समूह का है, यानी सिंगल बॉन्ड है सब में। अब जैसे ये कार्बन की वैलेंसी चार होती है, एक बंध से ऑलरेडी जुड़ा है तो यहां पर हाइड्रोजन तीन जोड़ेंगे। ये कार्बन दो बंध से जुड़ा है तो दो हाइड्रोजन जोड़ देंगे। ये कार्बन जो तीन बंध से जुड़ा है तो एक हाइड्रोजन जोड़ देंगे, इसके साथ तीन हाइड्रोजन जोड़ देंगे। इस प्रकार से आपका टू नंबर पे क्लोरो मेथ एथ प्रो ब्यूट तो ब्यूटेन बन गया। देखो सिंपल है ना, सिंपल है, मजा आएगा, कोई दिक्कत नहीं है। Two bromo three methyl pentane मतलब दो नंबर पे ब्रोमो और तीन नंबर पे मेथिल जुड़ा है। पेंटेन यानी पांच कार्बन, एक कार्बन को मेथ, दो कार्बन को एथ, तीन कार्बन को प्रोप, फिर चार कार्बन को ब्यूट, फिर पांच कार्बन को पेंट। तो पांच कार्बन का श्रृंखला हमको चाहिए। तो हम क्या करेंगे, एक दो तीन चार और ये पांच हो गया। अब देखो क्या बोला है, दो नंबर पे यदि ये वन है ये टू है तो टू नंबर पे ब्रोमो, फिर क्या कहता है थ्री मेथिल, तो वन टू थ्री, थ्री नंबर पे आपका मेथिल, मेथिल क्या होता है सी एच थ्री, मेथेन होता है सी एच फोर, इससे जब एक हाइड्रोजन निकल जाता है तो बन जाता है सी एच थ्री मेथिल।
अब इस पे कार्बन के साथ साथ हाइड्रोजन बनाना है, जैसे यहाँ पे कार्बन का एक बंध है तो तीन बंध बनाएगा तीन हाइड्रोजन के साथ। ये कार्बन दो बंध से है तो दो हाइड्रोजन जोड़ दो, चार हो गया। ये कार्बन तीन बंध से तो एक हाइड्रोजन की आवश्यकता है, ये कार्बन भी तीन बंध से तो एक हाइड्रोजन की आवश्यकता है। ये कार्बन सिंगल बॉन्ड से प्यारे बच्चों तो यहाँ पे हम जोड़ देते हैं तीन हाइड्रोजन, तो ये आपका कंप्लीट हो जाता है। टू नंबर पे, टू नंबर पे ब्रोमो, थ्री मेथिल पेंटेन हो गया। फिर वन फोर डाई ब्रोमो, यानी वन नंबर पे अभी और चार नंबर यानी फोर नंबर पे डाई ब्रोमो, यानी डाई मतलब होता है दो, ब्रोमो यानी bromine. But two ene, two ene का मतलब दो नंबर पे डबल बॉन्ड लगा है भैया। ब्यूट का मतलब क्या होता है? ब्यूट मतलब चार कार्बन, ब्यूट मतलब चार कार्बन। तो देखना जरा, चार कार्बन, एक दो तीन चार कार्बन। फिर क्या बोला है? वन वन नंबर पे और four, one two three four, one number और फोर नंबर पे डाई ब्रोमो, तो इसलिए दो ब्रोमीन जोड़ दिया हमने। ब्यूट टू इन चार carbon, meth eth pro but तो चार carbon, two number one two ene. अब भैया हाइड्रोजन जोड़ना है, दो बंद देख रहे हो ना, टोटल चार बंद होना चाहिए तो दो हाइड्रोजन। इस कार्बन के देखो दो और एक तीन, एक हाइड्रोजन चाहिए, इसमें भी एक हाइड्रोजन चाहिए, इसमें दो बंद है तो दो हाइड्रोजन चाहिए। ये आपका कंप्लीट हो गया। ब्यूट है टू इन है। यदि आपका प्यारे बच्चों meth meth eth pro but pent होता तो पेंट में फिर आपका हो जाता पांच कार्बन। समझ रहे हैं ना? इसमें आपको कार्बन की संख्या बहुत अच्छे तरीके से देखना है। फिर बोला वन वन वन, एक ही नंबर पे, ट्राई मतलब तीन, क्लोरीन क्लोरो, क्लोरीन जुड़ा है, मेथेन। ओहो इतना सिंपल है भाई साहब, देखो यहीं पे बना देता हूं। एक कार्बन है मेथ, एक कार्बन, एक क्लोरीन, दो क्लोरीन, तीन क्लोरीन, बैलेंसी बनाने के लिए एक हाइड्रोजन। इसे को कहते हैं chloroform, C H C L three, C H C L three chloroform. देखो ये क्वेश्चन कैसा लगा, चार अंक का क्वेश्चन है, भले छोटा दिख रहा है, चार अंक का क्वेश्चन है। आपको समझ में आया कि नहीं, कमेंट बॉक्स में आप अपना राय जरूर बताना। इसके बाद आपको तैयार करना है रजत दर्पण परीक्षण, काफी महत्वपूर्ण है, सेलेक्टेड क्वेश्चन है, इसलिए आप लोग इनको बिल्कुल आपको नहीं छोड़ना है, तैयार करना है। रजत दर्पण परीक्षण, ये जो परीक्षण है एल्डिहाइड का परीक्षण होता है। अपन इसको रजत दर्पण परीक्षण क्यों बोलते हैं, क्योंकि इसमें प्यारे बच्चों लास्ट में आपको क्या मिलता है, सिल्वर मिलता है, ठीक है, जिसे हम दर्पण ही कहते हैं, सिल्वर दर्पण बन जाता है, इसलिए इसको हम रजत दर्पण परीक्षण कहते हैं। तो यहां पर एल्डिहाइड, का परीक्षण कर रहे हैं। और एल्डिहाइड की क्रिया किससे कराएंगे? अमोनियम सिल्वर नाइट्रेट विलयन, कहने का मतलब आपका अमोनियम हाइड्रोक्साइड और सिल्वर नाइट्रेट दो चीज का मिला विलयन हो, जिसे हम बोलते हैं टालेन अभिकर्मक। यदि हम अमोनियम सिल्वर नाइट्रेट विलयन की बात करें तो यही है टालेन अभिकर्मक। अमोनियम हाइड्रोक्साइड और आपका सिल्वर नाइट्रेट, इन दोनों का विलयन यदि बना दें तो आपका टालेन अभिकर्मक बनता है। तब इसके साथ गर्म करते हैं तो सिल्वर धातु बनता है एजी, और इस कारण ये चमकदार होता है, है ना, इसलिए इसे सिल्वर दर्पण भी हम परीक्षण कहते हैं या रजत दर्पण परीक्षण कहते हैं। एल्डिहाइड, एल्डिहाइड का फार्मूला क्या होता है? यदि आर एल्किल समूह है, इसके साथ सी एच ओ जोड़ दो तो ये एल्डिहाइड कहलाता है। प्यारे बच्चों, सिल्वर नाइट्रेट AgNO3 और अमोनियम NH4OH, इसका यदि आप मिश्रण ले लेते हो तो ये बन जाता है आपका टालेन अभिकर्मक। इसे कहते हैं अमोनियम सिल्वर नाइट्रेट विलयन। इन दोनों का मिश्रण बना दिया। ये जब क्रिया करता है तो जैसे हमारे पास OH है, OH क्रिया करके H2O बना देगा, ठीक है। ये जो R है ये आपका कार्बोक्सिल अम्ल में बदल जाता है। ये जो आपका सिल्वर है AgO अलग हो जाता है, और जो आपका अमोनियम है ये नाइट्रेट से क्रिया करके अमोनियम NH4NO3 बना देता है। बैलेंसिंग करा लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है, बैलेंसिंग कराने की कोई प्रॉब्लम नहीं है। यहाँ पर बैलेंसिंग यदि आप कराओगे तो H2O की मात्रा दो निकलती है, यहाँ पे दो का मल्टीप्लाई कर दो, यहाँ भी दो का मल्टीप्लाई, टू ए जी आपका, और यहाँ पे भी टू का मल्टीप्लाई कर दो। ये आपका हो गया रजत दर्पण परीक्षण, एनुअल एग्जाम के लिए काफी महत्वपूर्ण है। रजत दर्पण परीक्षण टालेन अभिकर्मक के प्रेजेंस में होता है। कुल मिलाकर एल्डिहाइड को टालेन अभिकर्मक के साथ गर्म कर दिया। टालेन अभिकर्मक ये आपका सिल्वर नाइट्रेट है, अमोनियम हाइड्रोक्साइड है, इन दोनों का मिश्रण ही टालेन अभिकर्मक कहलाता है, ठीक है। इन दोनों को मिला दें तो अमोनियम सिल्वर नाइट्रेट का विलयन मिल जाता है, जो कि एक टालेन अभिकर्मक है, और इस प्रकार से एल्डिहाइड का रजत दर्पण परीक्षण प्राप्त हो जाता है। यहां पर देख लो, आपको मिल गया सिल्वर। सिंपल है, समझ में आया होगा। अगला आपके लिए अभिक्रिया है बहुत ही महत्वपूर्ण, जो आपको बताना है, बूटज अभिक्रिया। चलो भैया बताओ बूटज अभिक्रिया, ये समझ लो रिवाइज है आपका। बूटज अभिक्रिया कैसे संपन्न होता है आपको समझाना है, यहाँ पे मैं बताऊंगा, बिल्कुल आप चिंता ना करें। बूटज अभिक्रिया जो होता है वो किसके प्रेजेंस में होता है प्यारे बच्चों? ईथर के प्रेजेंस में होता है। किसके प्रेजेंस में? ईथर के प्रेजेंस में अभिक्रिया संपन्न होती है। तो एल्किल हैलाइड लेते हैं, एल्किल हैलाइड, एल्किल हैलाइड जैसे आर एक्स है, ये आर एक्स एल्किल हैलाइड लेते हैं, सोडियम के साथ क्रिया कराते हैं, इधर भी हम ले लेते हैं आर और एक्स।
तो ये जो है शुष्क ईथर की उपस्थिति में क्रिया करता है और पैराफिन बनाता है। देखिएगा ये X जो है और Na क्रिया करके NaX बनाता है, तो R और R 2NaX बना देता है, सिंपल है। तो ये जो हमारा अभिक्रिया है, वुर्ट्ज अभिक्रिया है, ये हमारा प्यारे बच्चों एल्किल हैलाइड का रासायनिक अभिक्रिया है, आपने पढ़ा है, चैप्टर टेन का है, चैप्टर टेन का है। इसके जगह हम कोई भी यौगिक ले, जैसे हमारे पास सी एच थ्री और यहाँ पर सी एल, मेथिल क्लोराइड है, टू एन ए ले लो आप, तो टू का मल्टीप्लाई कर दो, टू एन ए यहाँ पे ले लो, यहाँ भी आप मेथिल क्लोराइड ले लो, C H three C L, किसके प्रेजेंस में क्रिया करता है, ईथर, शुष्क ईथर के उपस्थिति में, तो C H three C H three बनाएगा। यहां से प्यारे बच्चों एन ए सी एल बाहर हो जाएगा, N A C L, N A C L कितना एन ए सी एल, दो एन ए सी एल, तो ये हो जाता है वुर्ट्ज अभिक्रिया। यदि आ जाए वुर्ट्ज अभिक्रिया समझाओ तो आप सिंपल तरीके से समझा सकते हो कि जब एल्किल हैलाइड, जब एल्किल हैलाइड के ईथरी विलयन को सोडियम धातु के साथ उबाला जाता है, गर्म किया जाता है, तब उच्चतर एल्केन प्राप्त होता है। इस अभिक्रिया को ही हम कहते हैं वुर्ट्ज अभिक्रिया। क्या बोलते हैं? वुर्ट्ज अभिक्रिया। याद कर लो, नोट डाउन कर लो। क्या मैंने कहा? जब एल्किल हैलाइड को शुष्क ईथर की उपस्थिति में सोडियम के साथ गर्म किया जाता है, जब एल्किल हैलाइड को शुष्क ईथर के उपस्थिति में, किसकी उपस्थिति में? शुष्क ईथर के उपस्थिति में सोडियम के साथ गर्म किया जाता है तो उच्चतर एल्केन प्राप्त होता है या पैराफिन प्राप्त होता है। क्या प्राप्त होता है बच्चों? पैराफिन, जिसे हम कहते हैं वुर्ट्ज अभिक्रिया। क्या बोलते हैं? वुर्ट्ज अभिक्रिया कहते हैं। अगला हमारा है आपका क्वेश्चन, आपके लिए क्वेश्चन बताओ, हुन्सडीकर अभिक्रिया। चलो कराओ, यहां पर सिर्फ मैं समझा रहा हूं, समझाने के लिए बोर्ड एग्जाम के लिए मैं यहाँ पे वीडियो बना रहा हूं, समझ रहे हैं। तो अगला हमारा है हुन्सडीकर। चलो भैया मोस्ट इंपॉर्टेंट है हुन्सडीकर अभिक्रिया। बताओ हुन्सडीकर अभिक्रिया ये कैसे संपन्न होता है, बताओ जरा। हुन्सडीकर अभिक्रिया आपने पढ़ा होगा, बसीय लवण, सिल्वर का बसीय लवण या बसी अम्ल का सिल्वर लवण, पढ़ा आपने। बसी अम्ल किसे कहते हैं प्यारे बच्चों, थोड़ा सा आप समझने की कोशिश करेंगे। बसीय अम्ल किसे कहते हैं? यदि आपके पास एल्किल ग्रुप है, क्या है एल्किल ग्रुप, और सी सी ओ एच है तो वो अम्ल है, लेकिन H को हटाकर Ag जोड़ दो तो ये बन जाता है आपका लवण। इसकी क्रिया ब्रोमीन से कराएंगे कार्बन टेट्राक्लोराइड की उपस्थिति में, CCl4।
जब बसी अम्ल के सिल्वर लवण को क्लोरीन या ब्रोमीन के साथ गर्म करते हैं तो मिलता है क्या जानते हैं, यहां से आपका पूरा का पूरा हटेगा, ये आपका आर बचेगा और ये ब्रोमीन है तो ब्रोमीन, और जो एजी है एक बी आर से क्रिया करके ए जी बी आर, साथ में प्यारे बच्चों सी ओ टू बाहर हो जाता है। समझ में नहीं आया? देखो जब बसी अम्ल के सिल्वर लवण को, किसको, बसी अम्ल के सिल्वर लवण, जैसे हम यहाँ पे C two H five C O O A G ले लें, ठीक है, बसी अम्ल के सिल्वर लवण, यहाँ पर silver meth eth prop propionate, silver propionate है, इसकी क्रिया चाहे तो आप ब्रोमीन से करा दो, किसके उपस्थिति में, कार्बन टेट्राक्लोराइड के उपस्थिति में, तो क्या बनेगा C two H five B R, यानी प्यारे बच्चों ethyl bromide plus carbon dioxide plus A G B R, यानी सिल्वर ब्रोमाइड बाहर हो जाएगा। ये हमारा हुन्सडीकर अभिक्रिया है। क्या है? हुन्सडीकर अभिक्रिया। ये हमारा क्या है? वुर्ट्ज़ अभिक्रिया। तो कितना अच्छा लगा आज का वीडियो, प्लीज कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना। ऐसे वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ ही बेल आइकन प्रेस कर लेना। पेपर के पहले आपको एक होमवर्क दे रहा हूं, मतलब आज इस वीडियो के अंत में एल्डोल संघनन आप लोग करना, मैंने कराया है, नहीं तो अपने बुक से ढूंढना। एल्डोल संघनन यदि आपसे नहीं बने तो कमेंट बॉक्स में बता देना कि सर अगले वीडियो में एल्डोल संघनन भी समझा देना, तो मैं उस पर भी वीडियो बना दूंगा, मैं उसको भी समझा दूंगा। देखिए ऑर्गेनिक chemistry के लगातार मैं वीडियो लाऊंगा, बिल्कुल आप चिंता ना करें, ऐसे ही क्वेश्चन ताकि आप लोग अच्छे तरीके से समझ पाओ और आपसे बन पाए। वीडियो पसंद आए तो लाइक करना ना भूलें, शेयर कर दें। मिलते हैं अगली वीडियो के साथ। जय हिंद, वंदे मातरम।